दोस्तों, अगर आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर loan लेने की सोच रहे हो तो आज मैं दोस्तों आपको एक नई एप्लीकेशन बताऊंगा जो एक RBI registered NBFC approve company है और वहां से आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर पूरे पाँच लाख रुपए तक के loan ले सकते हो। वैसे दोस्तों ये एप्लीकेशन तो पुरानी ही है, लेकिन इस एप्लीकेशन के अंदर एक नया loan का ऑप्शन जोड़ा गया है, तो उसके बारे में ही आज के वीडियो में हम बात करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके नए वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे।
तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों आज हम जिस New Loan के बारे में बात करेंगे वो मिलेगी आपको नो ब्रोकर एप्लीकेशन से। जी हाँ दोस्तों, नो ब्रोकर एप्लीकेशन अब personal loan भी आपको प्रोवाइड कर रही है। दरअसल दोस्तों application rent and bill payment के लिए जानी जाती है। उसके अलावा दोस्तों इस एप्लीकेशन से प्रॉपर्टी बाई सेल जैसी बहुत सारी सर्विस के लिए जानी जाती है। और यह दोस्तों एक ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, 4.2 की इसकी रेटिंग है और 10 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों अब आपको loan भी मिलते हैं, तो loan के लिए दोस्तों हमें इस एप्लीकेशन के अंदर ही जाना होगा। तो चलो दोस्तों हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं और डायरेक्ट loan के बारे में ही बात करते हैं। तो हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो अलो एक्सेस पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलो कर देना है। जैसे सारी परमिशन को अलो करेंगे तो हम पहुंच जाएंगे डायरेक्ट इस एप्लीकेशन के होम पेज में। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो आपके सामने बहुत सारी सर्विस आ जाएगी जो एप्लीकेशन प्रोवाइड करती है। लेकिन आज हम बात करेंगे loan के बारे में। तो loan लेने के लिए दोस्तों यहाँ पर हमें इस पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा instant credit, get up to five lakh instantly. तो यही है दोस्तों loan का ऑप्शन। यहाँ से हम पाँच लाख रुपए तक की loan ले सकते हैं। तो हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने अगला पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर इस loan का कुछ इंस्ट्रक्शन बताया गया है, जिसमें बताया गया है कि get up to five lakh instant cash, यानी कि आप यहाँ से पाँच लाख रुपए तक की loan ले सकते हो। नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो और भी इंस्ट्रक्शन बताया गया है कि आपको इस loan को क्यों चूज करना चाहिए। तो यहाँ पर बताया गया है कि मार्केट में सबसे लो इंटरेस्ट पर यहाँ से loan मिलेगी। आप जितने अमाउंट का यूज़ करोगे उस पर ही इंटरेस्ट लगाया जाएगा और यहाँ पर आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी। आप चाहो तब loan का यूज़ कर सकते हो और आप चाहो तब loan का रिपेमेंट भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ से loan अप्लाई कैसे करना है, यानी कि ये काम कैसे करती है उसकी जानकारी बताई गई है। तो loan अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको सिर्फ चार स्टेप कंप्लीट करने होते हैं। पहले स्टेप में आपको अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करनी होती है, दूसरे स्टेप में आपको केवाईसी वेरिफिकेशन करना होता है, तीसरे स्टेप में आपको बैंक अकाउंट डिटेल देनी होती है और ई मैंडेट सेटअप करना होता है, जिससे कि हर मंथ की ईएमआई ऑटोमेटिक से आपके बैंक अकाउंट से कट जाए। उसके बाद जब आप ई मैंडेट सेटअप कर लोगे तो यहाँ पर आपको जितने भी loan अमाउंट मिली होगी वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाएगी। तो ऐसे सिंपल चार स्टेप में यहाँ से हम loan अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे दोस्तों यहाँ पर एफ ए क्यू वगैरह भी मिल जाएंगे, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हो।
तो अब यहाँ से दोस्तों loan अप्लाई करने के लिए सिंपली गेट इंस्टेंट कैश पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि आप पाँच लाख रुपए तक की loan तुरंत अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन उसके लिए दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा विड्रॉ नाउ, तो सिंपल उस पर हमें क्लिक करना होगा। और यहाँ पर दोस्तों नीचे टर्म्स एंड कंडीशन भी बताई हुई है, आप चाहे तो पहले टर्म्स एंड कंडीशन जरूर पढ़ लेना। तो यहाँ पर दोस्तों पहले हम विड्रॉ नाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे हम विड्रॉ नाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें साइन अप करना है, तो साइन अप के लिए यहाँ पर हमें मोबाइल नंबर एंटर करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करके कंटिन्यू किया तो नीचे कुछ और भी ऑप्शन ओपन हो चुके हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर हमारा नाम एंटर करना है और यहाँ पर हमारी ईमेल आईडी एंटर करनी है। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पर हमारा नाम और ईमेल आईडी एंटर कर ली है और कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ गया। हम यहाँ पर ऊपर देखो हमारा नाम शो कर रहा है और नीचे दोस्तों अब फिर से हमें विड्रॉ नाउ पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें दोस्तों अब हमें यहाँ पर प्रोफाइल डिटेल कंप्लीट करनी है, यानी कि हमारे कुछ पर्सनल डिटेल देनी है। तो प्रोफाइल डिटेल में हमारा नाम यहाँ पर ऑलरेडी शो कर दिया है, हमारा जेंडर यहाँ पर सिलेक्ट करना है, हमारी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर एंटर करनी है, यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर एंटर करना है, यहाँ पर हमारी मंथली इनकम एंटर करनी है और यहाँ पर हमारा एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज करना है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ पर सिर्फ सैलरीड पर्सन ही शो करना, क्योंकि यहाँ पर कोई भी इनकम का प्रूफ नहीं पूछा जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप सैलरीड पर्सन सिलेक्ट करोगे तो आपको ज़्यादा चांस रहेगा कि loan मिल जाए। तो यहाँ पर आपको सैलरीड पर्सन सिलेक्ट कर लेना है और सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें हमारा करंट एड्रेस पूरा यहाँ पर दे देना है। तो करंट एड्रेस में एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू में पूरा हमारा एड्रेस दे देना है। यहाँ पर हमारा लैंडमार्क एंटर करना है, यहाँ पर हमारी सिटी, हमारा एरिया का पिन कोड और हमारा स्टेट यहाँ पर एंटर कर देना है। और नीचे दोस्तों यहाँ पर ओनरशिप टाइप में हम रेंट में रहते हैं, हमारा खुद का घर है या फैमिली के साथ रहते हैं, जो भी हो यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है और सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों हम जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो हमारी सारी डिटेल प्रोसेसिंग में चली जाएगी। यहाँ पर हमारा क्रेडिट स्कोर वगैरह चेक होगा और हमें यहाँ पर दोस्तों कुछ ही देर में बता दिया जाएगा कि हम यहाँ पर loan लेने के लिए एलिजिबल है या नहीं। अगर एलिजिबल है तो कितनी loan के लिए एलिजिबल है। अब यहाँ पर दोस्तों मैं फिक्स नहीं कहता कि इतने घंटे या इतने दिन में आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। कभी-कभी यहाँ पर दोस्तों एक घंटे के अंदर भी पता चल जाता है और कभी-कभी तीन चार दिन होने के बाद भी पता नहीं चलता। तो मेरे केस में दोस्तों ऐसा ही हुआ। मैंने यहाँ पर दोस्तों मेरे खुद के अकाउंट से loan अप्लाई किया तो मेरा आज तीन से चार दिन हो चुके हैं, फिर भी मुझे यहाँ पर अप्रूव नहीं मिला। मेरे सामने अंडर प्रोसेस ही बता रहा है। लेकिन मेरे एक दूसरे भाई का मैंने इस एप्लीकेशन में loan अप्लाई किया था तो उसको सिर्फ एक घंटे के अंदर लिमिट मिल गई थी। तो उसको कितनी लिमिट मिली है वो आगे मैं आपको दिखाता हूँ। मुझे यहाँ पर अभी तक लिमिट नहीं मिली। मेरा प्रोफाइल दोस्तों अभी भी अंडर रिव्यू में ही चल रहा है। तो यहाँ पर मेरा कहने का मतलब है कि किसी किसी को सिर्फ एक घंटे के अंदर भी लिमिट मिल जाती है और किसी किसी को यहाँ पर दोस्तों अंडर प्रोसेस में बहुत सारा दिन भी लग सकता है। तो अगर आपको जल्दी लिमिट चाहिए और आपका प्रोफाइल अंडर रिव्यू में चला गया है तो आप इनसे कस्टमर केयर से सपोर्ट ले सकते हो, क्योंकि मेरा खुद का भी डिसीजन यहाँ पर पेंडिंग में चल रहा है। एनीवे दोस्तों चलो अब हम हमारे भाई को यहाँ पर कितनी लिमिट मिली है वो आपको दिखा देते हैं। तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो हमारे भाई को यहाँ पर सात सात हज़ार रुपये की लिमिट मिली है। आप यहाँ पर लाइव प्रूफ देख सकते हो दोस्तों। अब इस लिमिट को लेने के लिए दोस्तों विड्रॉ एन बी इंस्टा केस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने दोस्तों ये लिमिट का फीस एंड स्ट्रक्चर पूरा आ जाएगा।
आप यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो हमारे ए भाई को सात सात हज़ार रुपये की लिमिट मिली है, उस पर 19 परसेंट पर एनुअल इंटरेस्ट लगाया गया है। तो मैंने दोस्तों जैसे पहले बताया था कि सबसे कम इंटरेस्ट पर यहाँ से आपको loan मिलेगी, वो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो 19 परसेंट इंटरेस्ट पर यहाँ पर ये loan मिल रही है। बाकी एप्लीकेशन में आप जाओगे तो यहाँ पर 30 से 36 परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाता है। तो ये दोस्तों अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये अच्छी बात तो है, लेकिन एक और बुरी बात भी है, वो मैं अभी आपको थोड़ी देर में ही बताने वाला हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों ये सात सात हज़ार रुपये के loan है, उस पर टेन्योर अभी यहाँ पर डिफॉल्ट में चौबीस महीने का सिलेक्ट किया हुआ है। अब यहाँ पर हम मोर ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, ये भाई यहाँ पर दोस्तों तेईस महीने से लेकर छत्तीस महीने का टेन्योर पर ये loan ले सकते हैं। ये छियासठ हज़ार में से ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं और उसको सही है उतनी loan ले सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों मैक्सिमम उसको तेईस महीने की loan तो लेनी होगी, उसे कम टेन्योर ए भाई नहीं रख सकता। अगर ए भाई दोस्तों ये छियासठ हज़ार रुपये की loan छत्तीस महीने के लिए लेते हैं तो उस पर टोटल इंटरेस्ट इक्कीस हज़ार चौरानवे रुपया आएगा और टोटल रिपेमेंट करना होगा उसको सत्ताईस हज़ार चौरानवे रुपया। तो इक्कीस हज़ार रुपया ज़्यादा यहाँ पर इसको देना होगा और यहाँ पर एक छत्तीस महीने में हर मंथ यहाँ पर चौबीस सौ उन्नीस रुपया रिपेमेंट करना होगा। अगर ए भाई दोस्तों यहाँ पर तेईस महीने के लिए ये loan लेते हैं तो उसको तेरह हज़ार दो सौ साठ रुपया टोटल इंटरेस्ट पे करना होगा। इस केस में दोस्तों seventy nine thousand two hundred sixteen रुपया टोटल रिपेमेंट करना होगा। तो यहाँ पर सिर्फ तेरह हज़ार ही महंगी पड़ रही है, वो loan इक्कीस हज़ार महंगी पड़ रही थी। और यहाँ पर हर मंथ तीन हज़ार चार सौ छियालीस रुपया रिपेमेंट करना होगा, यानी कि ई एम आई पे करना होगा। लेकिन अभी ये भाई ने ये loan नहीं ली क्योंकि उसको ज़रूरत नहीं थी। यहाँ पर दोस्तों मैंने ही इसके अकाउंट से ट्राई किया था कि ए भाई को यहाँ पर loan लेने में कितना समय लगता है, क्योंकि ए भाई का सिबिल स्कोर थोड़ा बहुत ठीक ठाक है, तो इसीलिए दोस्तों मैंने इसके अकाउंट में ट्राई करके देखा तो उसको तुरंत ही लिमिट मिल गई थी। लेकिन अभी यहाँ पर दोस्तों loan की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन मेरे अकाउंट में मुझे लिमिट मिलेगी तो मैं यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ ट्रांसफर करके भी दिखाने वाला हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों ये एप्लीकेशन काम करती है और ऐसे आप यहाँ से loan अप्लाई कर सकते हो। लेकिन दोस्तों सबसे सस्ता loan तो यहाँ पर मिलेगा, इंटरेस्ट बहुत ही कम लगाया जाएगा। लेकिन आप एक बात गौर करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको टेन्योर ज़्यादा मिलेगा, कम टेन्योर आप यहाँ पर सूझी नहीं कर सकते। तो आप दोस्तों दूसरे loan के साथ इसका कैलकुलेट करोगे तो दोनों में सेम ही आपको रिजल्ट मिलने वाला है। यहाँ पर इंटरेस्ट सिर्फ कम बताया है लेकिन टेन्योर बढ़ा दिया है, तो हमारा टेन्योर जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा हमें यहाँ पर फीस देना होगा। तो ये बात तो दोस्तों सिंपल सी है। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस एप्लीकेशन में loan ले सकते हो। वैसे तो दोस्तों सिर्फ यहाँ पर आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर ही loan मिल जाती है, लेकिन टेन्योर यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा रहता है, ये बात का आपको ख्याल रखना है। तो ये थी दोस्तों कहानी नो ब्रोकर loans की। तो चले दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। और दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन से कितनी लिमिट मिली है वो मुझे कमेंट में जरूर बताइए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।